गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आप सभी का Veer Bala Kalibai government girls college Dungarpur के ऑनलाइन चैनल पर हार्दिक स्वागत है। कोविड के दौर में हम वीडियो बनाकर वीर बाला कालीबाई के यूट्यूब चैनल के ऊपर अपलोड कर रहे हैं ताकि आपका सिलेबस पूरा हो सके और परीक्षा की तैयारी पूरी हो सके। इसके लिए आप जब भी वीडियो देखें तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड होगा तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। तो आज हम जिस टॉपिक को समझेंगे वह है समाज। समाज की अर्थ, परिभाषा और विशेषताओं के बारे में हम समझेंगे। यह अर्थ, परिभाषा और विशेषताएँ दो वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो का एक पार्ट वन होगा और एक पार्ट टू होगा। इनको सुनकर आप बुक्स से पढ़कर नोट्स भी बनाएँ और जब भी कॉलेज शुरू होंगे तब हम लोग इसके ऊपर चर्चा व पुनः करेंगे। यह जो वीडियो बनाया जा रहा है, यह GGTU के जो छात्र हैं उनके सिलेबस को ध्यान में रखते हुए बनाया जाएगा। तो जो GGTU का सिलेबस है Sociology का BA पार्ट वन का, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग जो कंटेंट रखेंगे। तो आइए स्टूडेंट शुरुआत करते हैं कि समाज किसे कहते हैं। सबसे पहले हम इसके अर्थ को जानेंगे, फिर इसकी परिभाषाओं के ऊपर चर्चा करेंगे, उसके बाद हम लोग इसकी विशेषताओं के ऊपर चर्चा करेंगे। हम जिस समाज में रहते हैं या जिसे हम समाज कहते हैं, वह आम बोलचाल की भाषा है। अर्थात अगर तकनीकी शब्दावली के रूप में हम प्रयोग करें तो हम जिसे समाज कहते हैं वो समाज और जो हम समाजशास्त्र के अंदर समाज पढ़ते हैं उस समाज में अंतर है। मानव एक सामाजिक प्राणी है। समाज और सामाजिक जीवन में मानव का होना आवश्यक है। अर्थात समाज होगा और सामाजिक जीवन तभी होगा जब मानव होगा। इस प्रकार समाज मानव के साथ साथ चलता है और मानव से ही समाज से है। कुल मिलाकर समाज मनुष्य में निहित है और मानव से ही समाज है। व्यक्तियों या समूह का जो संकलन होता है या एकत्रीकरण होता है, उसी को समाज नहीं कहा जा, कहा जा सकता है। व्यक्तियों में आपस में पारस्परिक संबंध होते हैं और इन संबंधों की व्यवस्था होती है, उसी को हम लोग समाज कहते हैं। अन्य शब्दों में यह कह सकते हैं कि समाज का जो निर्माण है वो मात्र व्यक्तियों को इकट्ठा करने से या व्यक्तियों के संकलन से नहीं होता है। इनमें आपस में पारस्परिक संबंधों का होना आवश्यक है और बिना संबंधों के समाज की कल्पना नहीं की जा सकती। वो व्यक्तियों का संकलन ही कहलाएगा या एक समूह कहला सकता है, समाज नहीं कहला सकता।
इस संदर्भ में मैकाइवर और पेज जो समाजशास्त्री हुए हैं, उन्होंने सही कहा है कि समाज जो है वो सामाजिक संबंधों का जाल है। अब सामाजिक संबंध किस तरह से पनपते हैं या सामाजिक संबंधों के लिए जो आवश्यक बुनियादी जो बातें हैं, या यूँ कहें कि सामाजिक संबंधों के लिए तीन तत्वों का होना आवश्यक है। पहला है कि व्यक्तियों को एक दूसरे का आभास या जानकारी होना चाहिए, अर्थात उनके अंदर एक अवेयरनेस होनी चाहिए, एक आभास होना चाहिए एक दूसरे के प्रति। दूसरा, उनमें आपस में अर्थपूर्ण व्यवहार होना चाहिए, अर्थात किसी उद्देश्य को लेकर वो लोग व्यवहार करेंगे। तीसरा बिंदु है कि उनका एक दूसरे के व्यवहार से प्रभावित होना चाहिए, अर्थात दोनों ही व्यवहार जब करते हैं तब दोनों एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं, तभी वह क्या करेंगे, सामाजिक संबंधों का निर्माण करेंगे। कुल मिलाकर यह कह जा, कहा जा सकता है या यह कहते हैं कि जो व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए क्या होता है, एक दूसरे के ऊपर निर्भर रहता है। हम आम जीवन में भी जब देखते हैं बच्चों, तो हम हमारी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकते हैं। जब इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, जैसे हमारी आवश्यकताएं हैं, आर्थिक आवश्यकताएं हैं, धार्मिक आवश्यकताएं हैं, राजनीतिक आवश्यकताएं हैं, परिवार से संबंधित आवश्यकताएं हैं या यौन से संबंधित जो आवश्यकताएं हैं, इन पूर्ति के लिए हम लोग क्या करते हैं, अर्थपूर्ण व्यवहार करते हैं। और यह व्यवहार जो है वो एक दूसरे की क्रियाओं के द्वारा प्रभावित होता है और परस्पर अंतः क्रिया करते हुए व्यक्ति जिन सामाजिक संबंधों के जाल में बंध जाता है उसी को हम समाज कहते हैं। और उसी समाज का अध्ययन किसमें किया जा सकता है, समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। सामाजिक संबंधों का जब जहाँ तक निर्माण की बात है तो सामाजिक संबंधों का निर्माण तभी होता है जब एक से अधिक व्यक्ति अर्थात कर्ता परस्पर संपर्क स्थापित करते हैं और एक दूसरे से अंतःक्रिया करते हैं। अब ये अंतःक्रिया जो है, जब आपस में क्रिया की प्रतिक्रिया होती है तो उसे क्या कहते हैं, अंतःक्रिया कहते हैं। अब अंतःक्रिया किस तीन प्रकार से होती है, व्यक्ति से व्यक्ति के मध्य हो सकती है, व्यक्ति से समूह के मध्य हो सकती है और समूह से समूह के मध्य हो सकती है। यहाँ एक बात और ध्यान रखने की बात है कि सामाजिक संबंध स्थायी और अस्थायी दोनों प्रकार के हो सकते हैं। हम इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं कि परिवार के सदस्यों के जो संबंध होते हैं वो स्थायी संबंध होते हैं, जबकि एक दुकानदार और ग्राहक के, एक बस कंडक्टर और बस में बैठे यात्रियों के, या एक डॉक्टर या मरीज के संबंध अस्थायी होते हैं। तो जो सामाजिक संबंधों की प्रकृति है वह स्थायी और अस्थायी दोनों प्रकार की हो सकती है। इसी के साथ सामाजिक संबंध सहयोगी और असहयोगी दोनों ही प्रकार के हो सकते हैं।
समाज में ऐसे कई संबंध हैं जहाँ पे संघर्ष पाया जाता है और कई ऐसे संबंध हैं जहाँ सहयोग पाया जाता है। इस प्रकार समाज का निर्माण इसी जो विविध प्रकार के असंख्य सामाजिक संबंध होते हैं, उन्हीं के आधार पर होता है। लेकिन सामाजिक संबंधों का जो ताना बाना है, यह व्यवस्थित रूप से जब बंधता है, तभी समाज का निर्माण होता है। अगर यह संबंध ताना बाना या व्यवस्था व्यवस्थित रूप में नहीं होती है तो वह समाज नहीं कहलाएगा। तो कुल मिलाकर जब सामाजिक संबंधों की एक व्यवस्था पनपती है, तभी हम समाज कहेंगे या उसे समाज मानेंगे। अब अलग-अलग विद्वानों ने इसके ऊपर अपनी अलग-अलग परिभाषाएँ दी है, तो हम यहाँ मुख्य रूप से तीन विद्वानों की परिभाषा <clears throat> कवर करने का प्रयास करेंगे। अन्य जो विद्वान हैं उनकी आप पुस्तक में पढ़ सकते हैं, लेकिन जो सरल और एप्रोप्रिएट अप्रोप्रिएट जो परिभाषा है उसका मैंने चयन करके यहाँ पर लिया है। सबसे पहले हम बात करेंगे मैकाइवर और पेज की। एक बच्चों यहाँ ध्यान रखना है कि मैकाइवर और पेज की पुस्तक कई बार परीक्षाओं में पूछी गई है। उनकी पुस्तक का नाम है सोसाइटी। ये विशेष महत्वपूर्ण बिंदु है। मैकाइवर और पेज की पुस्तक का नाम आपको याद रखना है। मैकाइवर और पेज कहते हैं कि समाज के अंतर्गत चलनों, प्रणालियों, सत्ता की पारस्परिक सहयोग, अनेक समूहों, भागों, नियंत्रणों और स्वाधीनताओं की एक व्यवस्था है। और यही जो व्यवस्था है ये क्या करती है, एक सामाजिक संबंध कायम करती है और सामाजिक व्यवस्था कायम करती है। और सामाजिक संबंधों का जो ये जाल है यही क्या कहलाता है, समाज कहलाता है। समाजशास्त्री गिडिंग्स कहते हैं कि समाज स्वयं संघ है, एक संगठन है और व्यवहारों का योग है जिसमें सहयोग देने वाले एक दूसरे से संबंधित होते हैं। कुल मिलाकर समाज को एक संघ के रूप में या एक संगठित व्यवस्था के रूप में औपचारिक संबंधों का ऐसा योग मानते हैं गिडिंग्स, जिसमें परस्पर संबंध जब जुड़े होते हैं वो सहयोग पर आधारित होते हैं। गिडिंग्स यहाँ संघर्ष की बात नहीं करते हैं। अब जो अगले समाजशास्त्री हैं वो राइट हैं। राइट कहते हैं कि यह समाज व्यक्तियों का एक समूह नहीं अपितु विभिन्न समूहों के व्यक्तियों के बीच संबंधों की व्यवस्था है। अर्थात राइट का मानना है कि समाज सिर्फ व्यक्तियों का समूह नहीं, जैसा हमने ऊपर चर्चा की, ये विभिन्न जो समूह हैं उनमें जब व्यक्ति होते हैं उनके बीच में जो संबंध पाए जाते हैं उसी की व्यवस्था को हम लोग क्या कहते हैं, समाज कहते हैं। कुल मिलाकर जो परिभाषाएँ अन्य विद्वानों ने दी और जो हमने वीडियो में कवर करी उसके आधार पर यह कहा जा सकता है कि विद्वानों ने समाज को मूर्त और अमूर्त दोनों ही रूप में परिभाषित किया है।
सामान्य तौर पर हम समाज शब्द को जितना सरल समझते हैं, उसकी परिभाषा देना उतना ही कठिन है। एक समाजशास्त्री हुए हैं मिशेल, उन्होंने कहा है कि समाजशास्त्र की शब्दावली में समाज शब्द एक अत्यंत अस्पष्ट और सामान्य शब्द है। हालाँकि अधिकांश विद्वानों ने समाज को सामाजिक संबंधों की व्यवस्था कहा है, किसी ने जाल या ताना बाना मानते हैं, और व्यक्ति सामाजिक संबंधों की जो स्थापना मूल रूप से अपनी विविध प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति की प्रक्रिया के रूप में करता है, क्योंकि सामाजिक संबंध अमूर्त होते हैं, अर्थात समाज को भी अमूर्त माना है। लेकिन कुछ समाजशास्त्री हैं जैसे जॉनसन समाज को मूर्त मानते हैं, क्योंकि वो समाज को एक समूहों के अध्ययन के रूप में देखते हैं। तो हमने इस वीडियो में बच्चों चर्चा की समाज के अर्थ और परिभाषा के बारे में। इसी वीडियो के अगले पार्ट में हम चर्चा करेंगे समाज की विशेषताओं के बारे में।